स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से Muradiya Academy के यूट्यूब चैनल पर। और इस वीडियो में आज हम बात करने जा रहे हैं जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज है राजस्थान में, उन सभी गवर्नमेंट कॉलेज की जो confirm merit list है वो जारी हो चुकी है। तो वो आप सभी को कैसे चेक करना है कि और जो Waiting List में जिन स्टूडेंट्स का नाम था वो कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारा जो एडमिशन है वो कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ, हमारा वेटिंग से लेकर वेटिंग से कंफर्म में हुआ है या नहीं हुआ, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो में बात करेंगे 2nd merit list को लेकर कि 2nd merit list जारी होगी या नहीं होगी। ठीक है स्टूडेंट्स, और किसी प्रकार के डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर यार आप हमारे चैनल पर नए हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आप सभी को जो government college admission से रिलेटेड हर प्रकार के अपडेट्स आप सभी को प्रोवाइड कराई जाएगी। और जो आने वाली जो अब आने वाले समय में जो स्कॉलरशिप से रिलेटेड अपडेट्स हैं, एग्जाम फॉर्म से रिलेटेड अपडेट्स हैं और जो भी एडमिट कार्ड से रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे आप सभी को प्रोवाइड कराई जाएगी हमारे यूट्यूब चैनल Muradiya Academy पर। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, जो जो मैं गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहा हूं उनमें Maharaja college, Maharani college, commerce college और राजस्थान कॉलेज, मैं इन कॉलेजों की बात नहीं कर रहा क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स ज़्यादा कन्फ्यूज़न में हैं कि राजस्थान को rajsthan university की जो चार महासंगठक कॉलेज हैं, महाराजा कॉलेज, कॉमर्स कॉलेज और जो महारानी कॉलेज और राजस्थान कॉलेज, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है। ये गवर्नमेंट कॉलेज तो हैं ही, लेकिन ये इन कॉलेजों में नहीं आती, जैसा कि डिपार्टमेंट ऑफ कॉलेज एजुकेशन इनकी जो इनके अंदर तहत में ये कॉलेज नहीं आती है। तो मैं इन कॉलेजों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहा हूँ जो कि आपके होम डिस्ट्रिक्ट में होती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब बात करते हैं कि कैसे आप सभी जो confirm merit list है उसको चेक कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप सभी को चले जाना है गूगल ब्राउज़र पर। ठीक है स्टूडेंट्स, जैसे ही आप गूगल ब्राउज़र पर जाते हैं तो यहाँ पर आप सभी को अपनी कॉलेज का नाम टाइप कर देना है। जो भी आपकी कॉलेज का नाम है, जिस भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, जिस कॉलेज से आपने फॉर्म फिलअप किया है, जैसे हम मैंने मैंने बात की P N K S college Dausa, Dausa की पंडित नवल किशोर जो गवर्नमेंट कॉलेज है उसकी, इसको जैसे आप क्लिक करते हैं तो जो आपकी कॉलेज है, जिस भी कॉलेज में आपने अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया, फ़ीस जमा कराई है, तो उस कॉलेज की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आप सभी के सामने दिखाई दी जाएगी। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में ही वो आप सभी की जो कॉलेज है उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आप सभी को दिखाई दे जाएगी। जैसे देख सकते हैं, स्वर्गीय P N K S government college P G college Dausa, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है जो भी आपकी गवर्नमेंट कॉलेज होगी उसकी। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर आप सभी यहाँ पर ऊपर ही ऊपर देख पा रहे होंगे यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे आप सभी को, about us, faculty, academics, downloads और एडमिशन। जैसे ही आप एडमिशन पर क्लिक करेंगे तो आप सभी को यहाँ पर कुछ नीचे जाने पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर सभी डिटेल्स आपकी सभी डिटेल्स दी गई है और यहाँ पर देख सकते हैं final admitted list of BA part first session 2022-23। यहाँ पर सभी जितने भी कोर्सेज हैं उनकी जो Merit List है वो यहाँ पर दे दी गई है। जो वेटिंग में आए हैं उनका कंफर्मेशन हुआ है या नहीं हुआ वो भी यहाँ पर दे गए दे दिए गए हैं। तो आप यहाँ से जो अपनी confirm merit list है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, और अपना नाम देख सकते हैं कि आपका जिन भी स्टूडेंट्स का Waiting List में नाम था उनका एडमिशन कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ, और जिन स्टूडेंट्स ने पहले ही अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और पहले भी वेटिंग मेरिट में था और उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फीस जमा करा दी तो उन स्टूडेंट्स का भी इस Merit List में नाम होगा, तो वो आप चेक कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ से आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं ये फाइनली एडमिटेड लिस्ट है। ठीक है स्टूडेंट्स, और ये जो पहले की वाली लिस्ट थी जिसमें Waiting List के नाम भी थे तो वो अलग है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये फाइनली Merit List है। और दूसरा तरीका मैं आप सभी को बता दूं, दूसरा तरीका क्या है आप सभी को अपने जो इसका चेक करने का कि आपका एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ, तो उसके लिए आप सभी को क्या करना होगा कि जो आपको कॉलेज है, जिस भी कॉलेज में आपने एडमिशन लेना चाहते हैं या जिस कॉलेज से फॉर्म फिलअप किया है उस कॉलेज में आप सभी को जाना होगा। वहाँ पर जो बाहर है वहाँ पर Merit List चिपका दी गई होगी, तो वहाँ से आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। इसके अलावा मैं बात करूँ, अगर ऐसा भी नहीं होता है तो आप जो आपकी जो कॉलेज स्टाफ है, एडमिशन स्टाफ, वहाँ से भी आप कंफर्मेशन कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं जो सेकंड Merit List है वो जारी होगी या नहीं होगी। तो मैं आप सभी को बता दूं कि जो गवर्नमेंट कॉलेज है उनकी सेकंड Merit List जारी नहीं होती है। जी हाँ स्टूडेंट्स, इनकी सेकंड Merit List जारी नहीं होती है, इनकी केवल फाइनली एक Merit List जारी की जा सकती है। हाँ, आपके री एडमिशन फॉर्म फिलअप हो सकते हैं। अगर आपके कॉलेज में किसी भी कोर्स में सीट्स खाली रह जाती है तो उसके जो री एडमिशन फॉर्म है वो जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन जो सेकंड Merit List है वो नहीं आएगी। अगर आपके कॉलेज में सीट खाली है तो वापस एडमिशन फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, वो प्रक्रिया जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी, उसके लिए मैं आप सभी को बता दूंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और किसी प्रकार के डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में मैं बता देना। सेकंड Merit List जारी नहीं होगी, मैं बात कर रहा हूँ केवल गवर्नमेंट कॉलेज की और जो यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान की जो चार महासंगठक कॉलेज है, Maharaja college, Maharani college, commerce college और राजस्थान कॉलेज, इनकी सेकंड मेरिट, Merit List जारी होगी। ठीक है स्टूडेंट्स, और किसी प्रकार के डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में मैं ज़रूर बताएं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। धन्यवाद।